सरोजिनी नायडू के जयंती के उपलक्ष्य में हर साल 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। यह खास दिन महिलाओं के अधिकारों, स्वतंत्रता आंदोलन में सरोजिनी नायडू के योगदान को दर्शाता है। सरोजिनी नायडू से राष्ट्रीय महिला दिवस का गहरा नाता है। सरोजिनी नायडू भारत की प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी व कवयित्री रह चुकी हैं। उन्हें भारत कोकिला यानी नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। इतना ही नहीं, वह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ देश को आज़ादी दिलाने के लिए स्वतंत्र स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। वह हर महिला के लिए प्रेरणा है। उन्होंने देश को आज़ादी और महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्ष किया। आज़ादी के बाद सरोजिनी नायडू को पहली महिला राज्यपाल बनने का भी मौका मिला। उनके कार्यों को महिलाओं के अधिकारों के लिए उनकी भूमिका को देखते हुए सरोजिनी नायडू के जन्मदिन के मौके पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। भारत की कोकिला ने महिलाओं के अधिकारों के लिए वीरतापूर्ण लड़ाई लड़ी। वह महिला भारतीय संघ की नेताओं में से एक थी, जिसे महिलाओं के अधिकारों और सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया था। केवल देश ही नहीं, बल्कि उन्होंने विदेश में भी अपनी जनसेवा का परिचय दिया।